सुपरस्टार Ajay Devgan की 2024 में रिलीज होने वाली पहली फिल्म शैतान का ट्रेलर रिलीज हो चुका है, जिस फिल्म में उनके साथ हमें देखने को मिलेंगे आर माधवन और ज्योतिका। ट्रेलर की शुरुआत होती है जहां पर देखने को मिलता है कि Ajay Devgan की एक फैमिली है जो अपने घर में सुकून से रहती है, लेकिन एक रात आर माधवन ये बहाना करके आते हैं कि उनका मोबाइल डिस्चार्ज हो गया है, उन्हें अपने बेटे से बात करना है। तो Ajay Devgan उन्हें अपने घर में बिठाते हैं और उनका फ़ोन चार्ज पे लगा देते हैं, लेकिन हालात बिगड़ने लगते हैं और पता चलता है कि यहाँ पर आर माधवन ने Ajay Devgan की जो बेटे हैं उसे पूरी तरह से कंट्रोल करके रखा है और आर माधवन के कहने पर Ajay Devgan की जो बेटी है वो खुद को भी मार रही होती है और परिवार वालों को भी मार रही है और उसकी हर बात को मान रही है। तो यहाँ पर पता चलता है कि आर माधवन ने Ajay Devgan के बेटे को पूरी तरह से अपने बस में कर रखा है। यहाँ पर फिल्म के मेकर्स ने ट्रेलर के अंदर ही फिल्म की जो पूरी कहानी है उसे रिवील कर दी। मतलब कि ये भी बता दिया कि आर माधवन बाहर से आते हैं, उसके बाद में उनके परिवार को परेशान करते हैं। तो यहाँ पर फिल्म के मेकर्स ने कुछ भी सस्पेंस को नहीं रखा। आखिर फिल्म देखने जाएंगे तो उन्हें क्या नया देखने को मिलेगा। फिल्म की जो कहानी है वो तो ट्रेलर में ऑलरेडी रिवील हो चुकी है। आखिर बात करेंगे ट्रेलर में क्या क्या चीज़ें अच्छी थी, तो यहाँ पर आर माधवन का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया लग रहा है। मतलब कि बंदे ने Ajay Devgan जैसे एक शानदार एक्टर को भी स्क्रीन पर पूरी तरह से निगल गया। हालांकि Ajay Devgan का पहला ही शॉट आता है जहां पर उन्हें देखकर लगता है कि यह शैतान का ट्रेलर है या फिर दृश्यम 3 का ट्रेलर है। मतलब कि Ajay Devgan का लुक, उनके एक्सप्रेशन, सब कुछ दृश्यम सीरीज में जिस तरह का उनका कैरेक्टर था उसी तरह के हैं। इसके अलावा ट्रेलर का जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो भी काफ़ी बढ़िया है। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर शैतान का ट्रेलर देखने में इंटरेस्टिंग तो लग रहा है। बाकी आपको शैतान का ट्रेलर कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।